दोस्तों कि आप भी कई सालों से कई महीनों से कई दिनों से नौकरी की तलाश कर रहे हैं लेकिन अब हार चुके हैं क्योंकि करोना काल के दौरान नौकरियों का क्या हाल है वो हम ऐसे और आप से छिपा नहीं है लेकिन दोस्तों मैं ऐसे लोगों को भी जाती हूं जो कई सालो से कहीं ज़ादा बेटर है अपना बिजनस शुरू करना लेकिन बिजनस को लेकर हर किसी के मन में यही आशंकार रहती है कि क्या हमारा बिजनस चलेगा कि नहीं चलेगा ऐसा नहों कि जो पचा कुछा पैसा था वो भी बिजनस में डूप जाए तो आज हम आपको यही बताने के वाले हैं कि ऐसे कौन से बिजनस है जो कम लागत में शुरू करे जा सकते हैं और अच्छा पैसा आप कमा सकते हैं इससे पहले आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा वीडियो अंति तक देखेगा अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा कमेंट बॉक्स में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऐसे बिजनस की जो एक समय में 80 रुपे में शुरू किया गया था और आज 800 करोड का हो गया है बिजनस है पापर का मात्र 80 रुपेश से शुरू हुआ लिज़त पापड का बिजनस आज 800 करोड का बन चुका है सोच क्या रहे हैं घर की महिलाएं या इंटरनेट से तुरंत इस हुनर को सीख डालिए और शुरू कर दीजे अपना ब्रैंड क्या पता अगला नंबर आपका हो दूसरे जिस बिजनस की बात करूंगी वो आज कल ऑनलाइन हो गया है बात कर रहे हूं कोचिंग सेंटर्स की आज कल नौकरियों में इतनी सैलरी नहीं है जितनी कोचिंग सेंटर्स की कमाई अगर आपकी भी किसी विशे पर अच्छी पकड़ है तो कुछ बच्चों के साथ एक छूटे से कमरे में भी आप अपने सेंटर की शुरुआत कर सकते हैं अगला बिजनस जो आप बहुत ही कम लागत में शुरू कर सकते हैं वो है पॉपकॉन का बिजनस रेडिमेड पॉपकॉन के पैकेट अगर कभी खरीदे हों तो उनकी आसमान चूती केमतों का अंदाजा आपको होगा हालांकि आपको जानकर हैरानी होगी कि जिन मक्के के दानों से ये बनते हैं वो सीजन में काफी सस्ते रेट पे मिल जाते हैं आप दुकान से इसे खरीच सकते हैं पॉपकॉन बना कर बेटर दामों में बेट सकते हैं फूट जूस शॉपक का भी बिजनस एक ऐसा बिजनस है जो आपका लागत में शुरू करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं एक जूसर मशीन के साथ आप अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं बगीचे वालों से आपको फल कम कीमत में मिल जाएंगे आज कल स्वास्ते के प्रती बढ़ती चागरूपता से शायद ही कोई जूस शॉप खाली दिखती हो इंटरनेट कैफे भी एक अच्छा बिजनस हो सकता है अगर आप ये आचिकल अपने लैप्टॉप या डेक्स्टॉप पर अपने ही इंटरनेट कनेक्शन के साथ पढ़ रहे हैं तो बस एक प्रिंटर ओल ले आएं मोबाइल रिचार्ट शॉप हम सब जानते हैं ये बिजनस आज की डेंट में कितना ज़दा फल पूरा है आजकल कई सारे ऐसे पेमेंट एप हैं जो ऑनलाइन रिचार्ट के सुविदा प्रधान करते हैं लेकिन अभी भी ग्रामिन परिवेश में कई ऐसे लोग हैं जो मोबाइल शॉप से ही रिचार्ट करना पसंद करते हैं ऐसे में आप ये सुविदा लोगों को महिया करा कर अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं रिचार्ट के अलावा अन्य ओनलाइन सर्विसिज भी आप अपनी दुकान में उपलब्ध करा सकते हैं भाग दौर बरी जिंदगी में खाने पीने का होश लोगों को कम रहता है बिना खाई घर से निकल जाना और दफ्तर में भी कुछा खाना ये लोगों की आदत बन गई है हाला कि ऐसे में अगर रास्ते में कोई बढ़िया सी नाश्टे की दुकान दिख जाए तो बिना रुके लोग रहने ही पाते इस्ते चाय नाश्टे का ये बिजनस आपके लिए काफी उप्योगी हो सकता है सिलाई कड़ाई के अगर हम बात करें तो सिलाई कड़ाई हर कहीं किसी भी आप चपा पे खोलने वो चलेगी ही चलेगी ये हुनर अगर आप में है तो आप ये बिजनस शुरू कर सकते हैं एक छोटी दुकान में कुछ ओर्डर्स के साथ इसकी शुरुआत की जा सकती है जैसे जैसे आपकी कारिगरी की धाग जमती जाएगी वैसे वैसे मुनाफिक के चांसिस बढ़ते जाएंगे और अगर आप में टैलेंट है बोलने का या पर किसी चीज में आप काफी जादा महारत हासिल है किसी वीक शेत्र में आप टैलेंटिट है तो आप एक अच्छे ब्लॉगर बन सकते हैं कुछ लोग बाते कम करते हैं पर सोचते जादा हैं ऐसे लोग अमोमन कागज या नोटपैट पर अपने विचार उतारते हैं अगर आप भी उन में से एक हैं तो आप ब्लॉगिंग या हिंदी में कहें तो लेक लिख कर पैसा कमा सकते हैं बस कम्प्यूटर और इंटरेट के साथ ये शुरू किया जा सकता है अगर आप ब्लॉगिंग बड़ इस तरफ पर करना चाहते हैं तो आप अपनी खुद की वेब साइट शुरू कर सकते हैं यूट्यूबर यूट्यूबर आजकल बहुत जावार ट्रेंड में हैं तो आप यूट्यूब पर भी अपना टैलेंट पोट्रे कर सकते हैं यूट्यूब एक ऐसा प्लाटफॉर्म है जो हम वीडियोज अप्लोड करके काफी पैसा कमाया चाह सकता है ये अव विश्विस्नी प्रंतु सच है कि ऐसा करके लोग करोड़ पती बने हैं हाला कि यूट्यूब पर जमने के लिए थोड़ा वक्त लगता है पर अगर आप अपनी क्रियेटिविटी से दर्शकों की नफ्स पकट जाएं और धैरे रखें तो निश्चित ही आप भी इस प्लाटफॉर्म का फायदा उठा सकते हैं जबसे लोगों के हाथ में स्मार्टफोन आया है हर कोई फोटोगरफर बन गया है हला कि अगर इस शौक को थोड़ा सीरियसली लिया जाए तो मुनाफिक असौदा हो सकता है थोड़े सी इन्वेस्टमेंट से आप एक DSLR कामरा ले सकते हैं और अपना काम शुरू कर सकते हैं आजकल वेडिंग शूट्स के लिए फोटोगरफर्स की भारी डिमांड रहती है तीफिन सर्विस ये भी अच्छ ओप्शन है आजकल लोग काम के चक्कर में अपने परिवारों से दूर रहते हैं अगर आपके लोगों के बीच पेचान अच्छी है और आपका सोशल सर्कल बढ़ा है तो आप अपनी कंसर्टेंसी शुरू कर सकते हैं कंपनिया ऐसी कंसर्टेंसी को नौकरी के लिए सही व्यक्ति तलाशनी के लिए संपर्क करती हैं बदले में इसमें अच्छा कमिशन मिलता है अगर आप किसी ऐसी जगा रहते हैं पर टूरिजम के संभाबना है तो आप एक टूर गाइड के रूप में भी पैसा कमा सकते हैं आपको इस में विस्तार से पता होना चाहिए साथी विदेशी भाषाओं का भी थोड़ा ग्यान होना चाहिए जिससे कि टूरिजम से बाच्चित करने में समस्या ना हो तो यह तमाम वो बिजनस थे जिसमें आपको ज़्यादा पैसा नहीं लगाने की जरूरत सिर्फ और सिर्फ आपके पास एक अच्छा कॉम्निकेशन डेवल होना चाहिए आपको यह पता होना चाहिए कि आप इस तरह के टैलेंट को कोट्रे कर सकते हैं आपको यह पता होना चाहिए अगर आप इसना शुरू करना चाहते हैं तो कौन सी जगा की क्या स्पेश्यालिटी है कहां घूमना जाया जा सकता है ताकि आपके साथ घूमने वाला आपके साथ कमफरेबल फील करे और हाँ साथ ही साथ उसको ऐसा लगे कि आपको घूमने के साथ साथ उसने कुछ ऐसी चीज़ें भी बताई है जिससे आप आज तक नदारत थे तशलिए आप हमारे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा और ज़रूर बताएगा किस तरह के वीडियोज आप देखना चाहेंगे ओके क्रेडिट, बिजनेस ओके है